Hello everyone, I welcome you to AANKALAN YouTube channel. आज हम कंटिन्यू करेंगे Biology की टेस्ट सीरीज जो कि Railway Group-D examination के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया है। वहाँ से आप इस वीडियो की पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, Videos को लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाले इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। आप AANKALAN APP को डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले से, जहाँ पे आपको वेरियस कॉम्पिटिटिव exams के टेस्ट सीरीज प्रोवाइड किए जाते हैं। So let's begin our test series. सबसे पहला क्वेश्चन है, किस प्रकार के रोगजनक से जल जनित रोग टाइफॉइड बुखार होता है? तो आपको बताना है ऐसा पैथोजन जो कि टाइफॉइड फीवर को कॉज करता है। ठीक है, ऑप्शंस हमारे पास है एल्गल, परजीवी, प्रोटोजोवन या फिर बैक्टीरिया। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी बैक्टीरिया। ठीक है, अब जो टाइफॉइड रोग होता है वो बहुत खतरनाक होता है। ठीक है, और कौन सा जो जीवाणु है उसे कॉज करता है? साल्मोनेला टाइफी। ठीक है, और यह शरीर के एक अंग को नहीं बल्कि बहुत सारे अंगों को क्या करता है, प्रभावित करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कोशिका पौधों के विभिन्न अंगों को जन्म देती है और पौधों में वृद्धि करती है? तो आपको बताना है कि कौन सी ऐसी कोशिका है जो कि पौधों में विभिन्न अंगों को क्या करती है, जन्म देती है और वृद्धि भी करती है। ऑप्शंस हमारे पास है स्थायी, त्वचीय, मेरिस्टेमेटिक या फिर परिपक्व। ठीक है, करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी मेरिस्टेमेटिक। तो जो मेरिस्टेमेटिक होता है, मेरिस्टेमेटिक जो सेल्स होती हैं उनको हम विभा, विभाज्योतक कोशिकाएं भी बोलते हैं। इनमें क्या होता है कि विभाजन क्षमता पाई जाती है और यह ऊतक पौधों की वृद्धि और विकास के लिए उत्तरदायी होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजन तैयार करने के लिए प्रकाश का प्रयोग करने वाले जीवों को क्या कहा जाता है? आपको बताना है ऐसे जीवों का नाम जो कि भोजन तैयार करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, प्रकाश का प्रयोग करते हैं। ठीक है, ऑप्शंस हमारे पास हैं स्वपोषक, हीटोट्रॉप्स, स्वाहारी या फिर डिकम्पोजर्स। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए ऑटोट्रॉप्स, जिसको स्वपोषक बोलते हैं। ठीक है, जैसे इसका अगर उदाहरण होगा तो इसका उदाहरण क्या हो जाएंगे, हरे पादप। ठीक है, जो हरे पादप होते हैं वो एक कार्बनिक यौगिकों और ऊर्जा के स्रोतों से क्या करते हैं, इनका इस्तेमाल करके अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी मछली है? तो आपको बताना है कि कौन सी इनमें से मछली है। ऑप्शन है हमारे पास जेलीफिश, लॉबस्टर, साल्मन या फिर वेल। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी साल्मन। ठीक है, ऑप्शन ए में जेलीफिश दिया हुआ है तो फिश पढ़ के आप यहाँ पे इसको टिक मत करिएगा, साल्मन आप याद कर लीजिए कि ये, ये भी क्या होती है, फिश होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वनस्पति उद्यान में निम्नलिखित में से किस पर प्रकाश का सीधा प्रभाव बिल्कुल भी नहीं पड़ता है? ऑप्शंस हमारे पास हैं, फूल निकलने की प्रक्रिया, प्रकाश संश्लेषण, वाष्प उत्सर्जन या फिर निषेचन। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, निषेचन। तो अगर प्रकाश का अगर प्रभाव देखें, सीधा प्रभाव देखें तो फूल निकलने की प्रक्रिया, प्रकाश संश्लेषण और वाष्प उत्सर्जन में तो इसका सीधा प्रभाव पड़ेगा, परंतु जो फर्टिलाइजेशन है, निषेचन है, यहाँ पे इसका प्रभाव, सीधा प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मैक्सिमम लोगों तक इन्हें ज़रूर शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो आपको बताना है कि जो रक्त है उसका रंग लाल होता है और वो किसकी उपस्थिति के कारण होगा। ऑप्शंस हमारे पास हैं साइटोक्रोम, क्लोरोफिल, हीमोसाइनिन या फिर हीमोग्लोबिन। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी, जो कि है हीमोग्लोबिन। अब जो हीमोग्लोबिन होता है वो एक टाइप का क्या होता है, प्रोटीन होता है, ठीक है। और जो लाल रंग रक्त कोशिकाओं में पाया जाता है ये इसी के कारण होता है। अगर शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी तो शरीर में खून की मात्रा क्या होती है, घट जाती है। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रीकरण किसे परिवर्तित करने की जैविक प्रक्रिया है? Nitrification is the biological process of converting. तो आपको बताना है कि नाइट्रिफिकेशन क्या है यहाँ पे। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी, ठीक है, मतलब कि अमोनिया टू नाइट्रेट। जब अमोनिया से अमोनिया से नाइट्रेट में, अमोनिया नाइट्रेट में कन्वर्ट होता है, परिवर्तित होता है, तो उस प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे, नाइट्रीकरण। और इसमें जो जीवाणु, जो बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होते हैं नाइट्रिफिकेशन के लिए, वो कौन से कौन से होते हैं, नाइट्रोसोमोनास होता है और एक नाइट्रोकोकस होता है। तो ये आपको दोनों नेम आपको अच्छे से याद रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम दिल का आविष्कार किसने किया था? Who invented artificial heart? ठीक है, ऑप्शंस हमारे पास है John Browning, Jacob, Paul Winchell या फिर मैकमोहन। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी, पॉल विंचेल। तो पॉल विंचेल ने क्या करा था, आर्टिफिशियल हार्ट को इन्वेंट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंसान का वैज्ञानिक नेम नेम क्या है? ठीक है, वैज्ञानिक नाम क्या है इंसान का? ऑप्शन है होमो नाइग्रम, मेलोनगेना सेपियंस, होमो सेपियंस या फिर टाइग्रिस सोलेनम। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, होमो सेपियंस। ठीक है, अब यहाँ पे जो होमो है वो जीनस है और सेपियंस क्या है, स्पीशीज है। ठीक है, टेंथ क्वेश्चन है हमारा, ferns belong to which division of plants? Ferns पौधों के किस, कौन से विभाजन से संबंधित होते हैं? ऑप्शंस हैं जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, थैलोफाइटा या फिर टेरिडोफाइटा। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा टेरिडोफाइटा। तो जो टेरिडोफाइटा प्रजाति के वृक्ष होते हैं वो उनका क्या होता है, जो जड़, तना और पत्ती विभाजित होती है उनकी, मतलब डिस्टिंग्विश्ड होती है उनकी, ठीक है। जड़ आपको दिखेगा, तना और पत्तियाँ सारी विभाजित होती हैं, उनको क्या बोलते हैं, टेरिडोफाइटा बोलते हैं। आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और वहाँ से आपको इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी और आप वहाँ से उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। ओके, इलेवेंथ क्वेश्चन है, आंतों के जीवाणु मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसका संश्लेषण करते हैं? Intestinal bacteria synthesizes which of the following in the human body. Options हैं विटामिन के, प्रोटीन्स, फैट्स या फिर विटामिन डी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा विटामिन के, ठीक है। और जो विटामिन के होता है शरीर में रक्त के प्रवाह को बनाए रखता है, ठीक है, तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से जीव वर्मी कंपोस्टिंग करने में मदद करते हैं? ऑप्शंस हमारे पास है नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया और केंचुए, शैवाल या फिर कवक। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, केंचुआ, ठीक है। तो जो केंचुआ होता है वो वर्मी कंपोस्टिंग में मदद करता है। अब जो केंचुआ होता है उसको जो किसान है, किसान का दोस्त भी बोलते हैं इसको, है ना, क्योंकि ये जैविक कृषि के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होता है, उसमें उसका बहुत बड़ा क्या होता है, यो, योगदान होता है, ठीक है। थर्टींथ क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा तिलचट्टा का उत्सर्जन अंग है? ऑप्शंस हमारे पास है माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स, नेफ्रीडिया, कोक्सल ग्लैंड या फिर ग्रीन ग्लैंड। करेक्ट आंसर है यहाँ पे option A, Malpighian tubule. Next question है, a dash is a fleshy spore bearing fruit fruiting body of a fungus. एक डैश एक कवक का मांसल बीजाणु वाले फल का मुख्य भाग होता है। ऑप्शंस हैं एलोवेरा, कोरल, कैक्टस या फिर मशरूम। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी, मशरूम, ठीक है। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? ऑप्शंस है हमारे पास कवक, शैवाल, ब्रायोफाइट्स या फिर टेरिडोफाइट्स। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, फंगस, कवक। इसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, ठीक है। अब क्लोरोफिल क्या होता है? क्लोरोफिल एक प्रोटीन युक्त जटिल रासायनिक यौगिक है जो अ, अब पत्ते होते हैं उनके हरे रंग का कारण होता है वो, ठीक है। जो भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो किसके वजह से होते हैं? क्लोरोफिल की वजह से होते हैं। और इनका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है फोटोसिंथेसिस में, प्रकाश संश्लेषण में, ठीक है। क्योंकि हमें पता है कि जो प्रकाश संश्लेषण होता है वो ग्रीन प्लांट्स में ही होता है, ठीक है, हरे पादपों में, में ही होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकल कोशिकीय प्राणियों में जीवन की समस्त जैविक क्रियाएँ जैसे पाचन, श्वसन और जनन कितनी कोशिकाओं द्वारा किया जाता है? हाँ, यहाँ पे हमें बात हो रही है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म मतलब जिनका, जिनके पास एक ही कोशिका होगी, ओनली वन सेल, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्योंकि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में एक ही, एक कोशिका ही होती है, ठीक है। और जैसे एग्जाम्पल इसका क्या होगा, एनाबिना या फिर बैक्टीरिया, बैक्टीरिया भी इसका उदाहरण है आ, किसके, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, opposite the micropylar end is the dash representing the basal part of the ovule, ठीक है। ऑप्शंस हमारे पास है यहाँ पे नाभिका, फ्यूनिकल, निभाग या फिर न्यूसिलस। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, निभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अंडा देने वाला जंतु है? तो आपको बताना है कि कौन सा एग लेइंग एनिमल है इनमें से, कंगारू, चूहा, चमगादड़ या फिर डकबिल प्लेटिपस। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, डकबिल प्लेटिपस। ये क्वेश्चन तो आपको याद ही करना है, ठीक है, कि कौन सा एग लेइंग है और कौन से एग लेइंग नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर पर उगने वाले कवक को क्या कहते हैं? ऑप्शन है साक्सीकोलस, जुफिलस, ट्राइकोलस या फिर कोप्रोफिलस। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी, कोप्रोफिलस, ठीक है। तो जो ऐसे कवक जो काउ डंग पर उगते हैं उनको कोप्रोफिलस बोलते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सी फोर पौधा है? ऑप्शन है हमारे पास मटर, नारियल, मक्का या फिर पीपल। करेक्ट आंसर हो जाएगा मेज, मक्का। सी फोर प्लांट है मक्का, ठीक है। अब सी फोर पादप क्या होते हैं? वो पौधा जिसमें सी ओ टू स्थितीकरण का जो प्रथम उत्पाद होता है वो चार कार्बन यौगिक तथा अम्ल होते हैं, जैसे ऑक्जेलो एसिटिक एसिड जो होता है वो इसका क्या होता है, उत्पाद होता है। और ये प्रकाश संश्लेषण में अधिक सक्षम होते हैं। ऐसे जो पादप होते हैं सी फोर प्लांट्स होते हैं वो ज़्यादा मतलब फोटोसिंथेसिस के लिए ज़्यादा सक्षम होते हैं, तो उन्हीं को हम बोलते हैं सी फोर पादप, ठीक है। और उसका उदाहरण है हमारा मेज़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइफॉइड तथा पेचिस रोग फैलते हैं। अब जो टाइफॉइड और डिसेंट्री होती है, ठीक है, वो किसके द्वारा फैलता है? वायु प्रदूषण से, जल प्रदूषण से, स्थल स्थानीय प्रदूषण से जो कि टेरेस्ट्रियल पोल्यूशन होता है, या फिर रेडियो एक्टिव प्रदूषण से। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी, वाटर पोल्यूशन, जल प्रदूषण से फैलता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलेरिकल्चर शब्द का संबंध किससे है? सब्जी विज्ञान से, पुष्प विज्ञान से, फसल विज्ञान से या फिर फल विज्ञान से? मोमेंट साइंस। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए, वेजिटेबल साइंस। ठीक है, तो ओलेरिकल्चर क्या होता है? Study of vegetables is called olericulture. अगर हम आ, इसकी बात करें पुष्प विज्ञान की, तो इसमें हम फ्लावर्स के बारे में पढ़ेंगे, है ना, तो इस टाइप से होता है। अगर हम फ्रूट्स की बात करें, फ्रूट्स की स्टडी को क्या बोलते हैं? फ्रूट्स की स्टडी को बोलते हैं पोमोलॉजी। ठीक है, और जो वेजिटेबल्स की स्टडी होती है उसको ओलेरिकल्चर बोलेंगे और फ्लावर्स की बोलेंगे फ्लोरिकल्चर। ठीक है, ये तीनों आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in whom does टीका डिजीज अकर्स? टीका रोग किसमें होता है? ज्वार में, शुगर केन में, चावल में या फिर मूंगफली? ये ज्वार है। ठीक है, करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी, ग्राउंड नट। ठीक है, ये फीवर नहीं है, ये एक क्रॉप है, इसमें यहाँ पे क्रॉप आएगी, तो यहाँ पे है ऑप्शन डी करेक्ट, मूंगफली है। ठीक है, तो जो टीका रोग होता है वो मूंगफली में पाया जाता है। और अगर हम इसके लॉस की बात करें कि अगर ये रोग अगर ग्राउंड नट में हो जाएगा, मूंगफली में होगा, तो कितना लॉस होता है क्रॉप का? Twenty to fifty percent loss हो जाएगा। तो फिर ये ह्यूज लॉस है, है ना, बहुत बड़ा लॉस है, इसलिए इसको कंट्रोल करना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन स्वपोषी होता है, कौन सा ऑटोट्रॉफिक होता है? आपको मैंने पहले ही बताया कि ऑटोट्रॉफिक क्या होता है, जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, है ना। ऑप्शन है हमारे पास शैवाल, विषाणु, कवक या फिर प्रोटोजोआ। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, एल्गी। ठीक है, शैवाल अपना खाना खुद बनाते हैं और ये ऑटोट्रॉफिक का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लोरिकल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? मैंने आपको पिछले उसमें बताया था जहाँ पे ओलेरिकल्चर की बात हो रही थी। ओलेरिकल्चर क्या है? जहाँ पे हम वेजिटेबल्स की स्टडी करते हैं, और वहीं पे मैंने आपको बताया था कि फ्लोरिकल्चर क्या है, उसमें हम किसकी स्टडी करते हैं? फ्लावर्स की, पुष्पों की अध्ययन करते हैं, जहाँ पे फूलों का अध्ययन करते हैं उसको क्या बोलते हैं? फ्लोरिकल्चर। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, तो फ्लोरिकल्चर के अंतर्गत हम किसका अध्ययन करते हैं? फ्लावर्स का अध्ययन करते हैं, फूलों का अध्ययन करते हैं। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ आप वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मैक्सिमम लोगों तक इन्हें शेयर जरूर करें। आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाले इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचे। आप AANKALAN APP को डाउनलोड करें गूगल प्ले से, जहाँ पे आपको वेरियस कॉम्पिटेटिव exams के, Railway Group-D के भी आपको वहाँ पे टेस्ट सीरीज़ मिल जाएंगे, तो आप वहाँ पे जाके उन्हें अटेम्प्ट कर सकते हैं। Thank you and have a good day.